आज हम झटपट से बनाएंगे Baby pototo की भाजी और साथ में गेहूं के आटे का पराठा। तो ये नाश्ता 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाएगा और ये बहुत ही टेस्टी लगता है। सर्दियों में ये Baby pototo आराम से मिल जाते हैं, कोई हमें छिलका उतारने की भी इसकी जरूरत नहीं है। तो आइए अब हम रेसिपी देख लेते हैं। इसके लिए हमने प्रेशर कुकर में तेल डाला। तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें हम कटे हुए प्याज डाल देंगे और फ्लेम को लो कर देंगे। प्याज जब तक धीरे धीरे ये लाल होगा जब तक कि हम आलूओं को काट लेते हैं। तो जैसा कि हमने बताया है कि आलू को हमें छीलने की जरूरत नहीं, इसे दो टुकड़ों में बस छोटे छोटे आलूओं को हम काट देंगे। थोड़ा सा बड़ा हो तो उसे हम चार टुकड़े भी कर सकते हैं। और याद रखें कि आलूओं को काटने से पहले बहुत अच्छे से धुल लेना है क्योंकि इसमें बहुत सारे मिट्टी डस्ट होते हैं। इस तरह से सारे आलूओं को हमने काट लिया है, लेकिन काटने के बाद भी हमें इसे बहुत अच्छे से साफ करना है क्योंकि इसमें फिर भी डस्ट वगैरह रह जाते हैं। बहुत अच्छे से मसल मसल कर हमें आलूओं को धोना होगा। तो हमने धुल करके आलू को यहाँ पे रख लिया है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि प्याज भी यहाँ पे हमारा कितना अच्छा सा ब्राउन कलर का ये लाल हो गया है, फ्राई हो गया है। तो अब इसमें डायरेक्ट हम इन आलूओं को डाल देंगे। उसके बाद हम हाई फ्लेम करके दो मिनट तक के इसे भून लेंगे। तो फ्लेम को हाई करके हमने दो मिनट तक भून लिया। अब इसमें हम नमक डालेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अब इसमें हम कटे हुए टमाटर डाल देंगे। दो हरी मिर्ची हमने डाली है और थोड़ा सा जीरा पाउडर एक चम्मच डालेंगे। थोड़ा ज्यादा ही जीरा पाउडर होता है तो इसका टेस्ट अच्छा होता है और घर का भुना हुआ जीरा पाउडर हो तो और भी अच्छा है। इसमें थोड़ा सा हम काली मिर्च का पाउडर डालेंगे हाफ टी स्पून। अब इसमें हम रेड चिली पाउडर डाल देंगे थोड़ा सा। उसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। पानी आलू के लेवल का ही होना चाहिए। अब इसका ढक्कन हम बंद कर देंगे और दो विसल आने तक पकने देंगे। उसके बाद हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो यहाँ पर अब हम फटाफट से पराठे तैयार कर लें। तो ये नॉर्मल सा गेहूं का आटा गूंद कर हमने रख लिया था जब वहां पे हमने सब्जी चढ़ा दी थी। तो अब हम पराठा तैयार कर लेते हैं। वहां पे हमने बंद कर दिया है गैस को और जब तक के विसिल उसी में है और आलू अच्छे से पक रहे हैं। तो अब इस तरह से हम रोटी के जैसा गोल सा चपाती बनाएंगे। इसके ऊपर घी अप्लाई कर देंगे। उसके बाद हम इस तरह से इसे फोल्ड करेंगे। एक साइड से पहले इधर से फोल्ड करेंगे, ऊपर थोड़ा सा घी लगाएंगे। इसके बाद इस साइड से भी हम फोल्ड कर लेंगे इसे दो तरफ से। इस तरह से फोल्ड करने के बाद हम इसे हाथ से दबाकर थोड़ा सा फैला लेंगे। उसके बाद सूखे आटे की डस्टिंग करके हम इसका पराठा तैयार कर लेंगे। तो ये है ना आसान बनाना, कितना फटाफट से ये पराठा बनकर हमारा तैयार हो गया है। तो अब हम इसे तवा पे चढ़ा देते हैं जिसे हमने पहले से गर्म होने रख दिया था। तो इस तरह से तवा पे हमने डाल दिया है। अब इसे पर हम घी अप्लाई करेंगे। बहुत हल्का सा हमें घी अप्लाई करना है और बहुत ज्यादा इसे क्रिस्पी नहीं करना है। अब पलट कर हम दूसरे साइड भी घी लगा देंगे और इस तरह से उलट पलट करके हम इसे लाइट ब्राउन होने तक, इतना सुनहरा होने तक हम तल कर निकाल लेंगे। तो ये देखिए कि पराठा हमारा बनकर तैयार हो गया है। यहाँ सब्जी भी बनकर तैयार हो गई है।
तो देख सकते हैं कि आलू कितना अच्छा सा लटपटा सा ये हमारे Baby pototo की भाजी बनकर तैयार हो गई है। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं हरी धनिया से गार्निशिंग करके।
तो 10 मिनट में झटपट से तैयार होने वाला नाश्ता बनकर हमारा तैयार।